नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं OnlyIAS में। हम लोग अपने Supreme Court के जजमेंट के सीरीज को आगे बढ़ाते हुए अगले केस पे बात करेंगे जिसका नाम है Joseph Shine versus Union of India 2018। Basically इसका जजमेंट 2018 में आया था और जो ये पूरा केस है वो आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, आर्टिकल 21 से रिलेटेड है। और हम लोग साथ में ये भी जानेंगे आर्टिकल 15 में क्या है, क्योंकि आर्टिकल 15 जो हमारा है अगर उसको हम समझेंगे नहीं तो शायद हमें ये केस ठीक से समझ ना आए। तो थोड़ा मैं आर्टिकल 15 को अच्छे से समझाऊंगा, बट उससे पहले हम लोग ये जानेंगे कि section 497 है क्या, क्योंकि जो जोसेफ थे उन्होंने कोर्ट में ये पिटिशन फाइल किया और कहा कि 497 जो section 497 है जो Adultery क्रिमिनलाइज करता है उसको स्ट्रक डाउन करना चाहिए। हालांकि Supreme Court ने उसको स्ट्रक डाउन कर दिया, तो उन्होंने बोला स्ट्रक डाउन करना चाहिए इसको। अब ये हम जाने कि section 497 में है क्या, ठीक है, Adultery होता क्या है। देखिए section 497 में पहले ये बोला गया है अगर कोई पर्सन किसी दूसरे की वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है, ठीक है, और उससे उसको अगर ये पता है कि उसकी शादी है, वो मैरिड है, और साथ ही साथ अगर जिसके साथ उसने सेक्सुअल इंटरकोर्स किया है उसके पति का कंसेंट नहीं है इस चीज के लिए, तो उसको section 497 के तहत 5 साल की सजा या जुर्माना भरना पड़ सकता है। ठीक है, समझ आया? फिर से बताऊं मैं आपको, section 497 ये बोलता है अगर कोई पर्सन दूसरे के वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है और उसे ये चीज पता होती है कि वो महिला जो है वो मैरिड है, और साथ ही साथ अगर वो जो जिस महिला के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है उस महिला के हस्बैंड का कंसर्न नहीं है उसमें, तो उसके लिए सजा हो सकती है 5 साल तक की, साथ ही साथ जुर्माना भरना पड़ सकता है। ओके, अब देखिए जो इसमें मेन मुद्दा था, मेन मुद्दा इसमें यह आ रहा था कि एक तो ये जेंडर न्यूट्रल नहीं था कहीं से भी, वो कैसे नहीं था वो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। साथ ही साथ आर्टिकल 14, 15, 21 का वायलेशन था। आर्टिकल 14 क्या बोलता है? राइट टू इक्वालिटी, ठीक है, राइट टू इक्वालिटी कैसे नहीं है वो भी अभी आपको समझ आ जाएगा। आर्टिकल 15 क्या बोलता है इसको मैं अभी समझाऊंगा। आर्टिकल 21 आपको पता है लिबर्टी की बात करता है, प्राइवेसी की बात करता है, जो कि आपका पूरे तरीके से इसमें रिलेट होता है। section 497 में कुछ ड्रॉबैक थे। क्या थे ड्रॉबैक? section 497 के तहत सिर्फ जो मेन थे, पुरुष थे, सिर्फ उनको ही सजा मिल सकती थी, ठीक है, और सिर्फ जो हस्बैंड होता था, मतलब कि मान लीजिए जो पर्सन किसी महिला के साथ इंटर सेक्सुअल इंटरकोर्स में पार्टिसिपेट है, उस वाइफ का हस्बैंड ही सिर्फ कंप्लेन कर सकता है। समझ रहे हैं आप? मतलब जिस हस्बैंड ने सेक्सुअल इंटरकोर्स किया किसी और के वाइफ के साथ, उस, उस वाइफ का हस्बैंड कर सकता है, बट जिस आदमी ने किया है उसकी वाइफ कंप्लेन नहीं कर सकती कि मेरा पति किसी के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है। ठीक है, तो सीधा सीधा यहाँ पे क्या है, एक तो यहाँ पे पेट्रियार्की दिख रही है कि मतलब पुरुष का अधिकार है इस चीज में, मतलब कि पुरुष की प्रॉपर्टी है महिला, सिर्फ पुरुष ही उसके लिए जाके कोर्ट में लड़ सकता है, उसको सजा दिला सकता है। और कि इसके लिए जो पर्सन किसी और महिला के साथ, शादीशुदा महिला के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स में है, वो पर्सन तो सजा उसको मिलेगी बट उस महिला को नहीं मिल सकती। क्यों नहीं मिल सकती? सेक्शन फोर्टीन, 497 के तहत, वो भी मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। फिर क्या है, अगर कोई पर्सन सेक्सुअल इंटरकोर्स में होता है किसी अनमैरिड वुमेन के साथ तो वो एडल्ट्री नहीं कहलाएगा। समझ रहे हैं? तो मैंने आपको चार पांच चीजें बताई, इसको ध्यान रखिएगा तो आपको अच्छे से समझ आएगा आगे। ये जानते हैं कि आर्टिकल 15 क्या बोलता है। आर्टिकल 14 राइट टू इक्वालिटी की बात करता है, मैंने आपको बता दिया। आर्टिकल 21 लिबर्टी प्राइवेसी की बात करता है, ठीक है। अब आर्टिकल 15 क्या है ये समझते हैं थोड़ा। देखिए आर्टिकल 15 पूरा समझने की जरूरत तो नहीं है हमें इस केस के रिगार्डिंग, हमको सिर्फ 15(3 समझना चाहिए, बट अगर हम कर रहे हैं तो पूरा शॉर्ट में इसको समझा देते हैं। देखिए आर्टिकल 15 बोलता है कि 5 ग्राउंड्स पे स्टेट आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। वो 5 ग्राउंड्स कौन से हैं? रिलीजन है, कास्ट है, सेक्स है, प्लेस ऑफ बर्थ है और रेस है। ठीक है, आर्टिकल 15 क्लॉज 1 बोलता है कि स्टेट आपके साथ इन 5 ग्राउंड पे, इन 5 ग्राउंड के बेसिस पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। आर्टिकल 15 क्लॉज 2 क्या बोलता है? स्टेट और जो नागरिक हैं वो पब्लिक प्लेसेस पे race, religion, caste, sex, place of birth के बेसिस पे किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं। 15(1 में स्टेट की बात की गई है, 15(2 में आर्टिकल 15 क्लॉज 2 में बात की गई है स्टेट और नागरिक की, कि वो पब्लिक प्लेस पे इन 5 ग्राउंड के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं। अब आता है आपका आर्टिकल 15 क्लॉज 3, इसको ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही आसान है, कुछ इसमें ऐसा नहीं है। इसमें पार्लियामेंट को यह पावर मिली है कि वो कुछ स्पेशल प्रोविजन बना सकते हैं महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए, वुमेन्स और चिल्ड्रंस के लिए, उनके प्रोटेक्शन को लेकर। तो ये एक तरह का आपका पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन हो गया, उनके भलाई के लिए, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए ये कर सकती है, ठीक है, उनके एडवांसमेंट के लिए कर सकती है। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों महिलाओं के लिए और बच्चों के लिए क्यों? देखिए बच्चों में कई जगह, अ, लेबर, चाइल्ड लेबर आपने सुना होगा एक वर्ड, ये होती हैं। और महिलाओं का आप जानते हैं कितना ज़्यादा शोषण हुआ है पहले के टाइम पे, और आज भी इक्वलिटी पूरे तरीके से नहीं हो पाई है, ठीक है। आप कुछ लोगों एग्री नहीं करेंगे इससे, बट आप, अ, अगर देखेंगे तो काफ़ी पॉपुलेशन में आज के टाइम भी इक्वलिटी नहीं मिल पाई है महिलाओं को। और जो हमारा इंडिया का पॉपुलेशन है वो 70% जो पॉपुलेशन है इंडिया की वो रूरल एरिया में रहता है, ठीक है। अब 70% जब पॉपुलेशन रूरल एरिया, एरिया में रहता है तो आप रूरल एरिया की तो स्थिति जान ही रहे हैं कि वहाँ कितनी इक्वालिटी होगी महिलाओं के लिए। हालांकि आजकल की लड़कियां पढ़ रही हैं, लिख रही हैं, नौकरी कर रही हैं, बट Then also हम लोग वहां तक अचीव नहीं किए हैं जिस तरह हमारा गोल है, जो हमारा संविधान का गोल है, ठीक है। आर्टिकल 15 क्लॉज 3 पार्लियामेंट को पावर देता है कि स्पेशल प्रोविजन बना सकता है उनके अपलिफ्टमेंट और एडवांसमेंट के लिए महिलाओं और चिल्ड्रन के, ठीक है। अब क्या है, आर्टिकल 15 क्लॉज 4 क्या बोलता है? आर्टिकल 15 क्लॉज 4 बोलता है कि पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो सोशली इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लासेस के लिए, स्केड्यूल कास्ट के लिए, एसटी के लिए, स्केड्यूल ट्राइब के लिए स्पेशल प्रोविजन बना सकता है उनके एडवांसमेंट या अपलिफ्टमेंट के लिए। उसके बाद आर्टिकल 15 क्लॉज 5 भी सेम यही बोलता है, बट थोड़ा इंडिविजुअलिस्टिक उसमें थोड़ा देखना पड़ेगा। क्या वो बोलता है, आर्टिकल 15 क्लॉज 5 बोलता है स्पेशल प्रोविजन पार्लियामेंट बना सकता है, उसके पास पावर है सोशली एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास के लिए, एस सी एस टी के लिए, बट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के एडमिशन के लिए। मतलब अगर किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेना है तो उसके लिए कुछ ऐसा प्रोविजन बना सकता है इनके पक्ष में, वो भी वो चाहे स्टेट का एडेड हो चाहे नॉन एडेड इंस्टीट्यूट हो, ठीक है। ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि एडेड स्टेट का एडेड इंस्टीट्यूट ही होगा तो ही उसके लिए प्रोविजन बन सकता है। हमने आर्टिकल 15 क्लॉज 4 पढ़ा, आर्टिकल 15 क्लॉज 5 पढ़ा, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? उसमें बात कर रहा है कि उनके एडवांसमेंट की, इसमें बात कर रहा है एडवांसमेंट किसमें, किसको लेकर, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशनल के लिए, वहां पे उसके लिए बात कर रहा है, चाहे वो एडेड हो चाहे नॉन एडेड हो स्टेट का, ठीक है, तो उसके लिए बात कर रहा है। तो हमने ये पूरा आर्टिकल पढ़ लिया। मेन हमको पढ़ना था कौन सा, आर्टिकल 15 क्लॉज 3, जिसमें कि बात करता है स्पेशल प्रोविजन वुमेन और चिल्ड्रन के लिए, उनके अपलिफ्टमेंट, उनके एडवांसमेंट के लिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब जो मैंने आपको बताया अभी section 497 के अंदर आपको मैंने क्या बताया कि महिलाओं को सजा नहीं हो सकती है। भैया एक बात बताओ आप, अगर कोई व्यक्ति किसी के वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स में है तो उस महिला का भी तो कंसेंट है ना। अब जब जो पर्सन किसी के साथ इंटरकोर्स में है तो उस पर्सन को सजा हो रही तो उस महिला को भी तो होना चाहिए, उस महिला को सजा क्यों नहीं हो रही? तो ये केस था, केस था Yusuf Abdul versus state of Bombay. इस जजमेंट में Supreme Court ने बोला था कि जो महिलाओं का प्रोटेक्शन है वो हमारा आर्टिकल सॉरी आर्टिकल 15 क्लॉज 3 के एम्बिट में आता है, जो कि स्पेशल प्रोविजन दिया गया है कि महिलाओं और चिल्ड्रन के लिए। तो उन्होंने कहा कि आर्टिकल 15(3 के तहत उनको प्रोटेक्शन दिया गया है 497 में, तो ये कोई किसी भी तरह का फंडामेंटल राइट वायलेट नहीं हो रहा है और ना ही ये गलत है, तो महिलाओं को सजा नहीं हो सकती है इस तरीके से, ठीक है, ये आपको समझ आ गया। अब बात करेंगे हम लोग जजमेंट की। Supreme Court का इस केस को लेकर जजमेंट क्या आया, उन्होंने पूरी तरीके से उसको रद्द कर दिया। उन्होंने बोला कि ये बिल्कुल भी सही नहीं है, ये फंडामेंटल राइट का वायलेशन है। उन्होंने कहा कि जो ये section 497 है ये पूरी तरीके से डॉक्ट्रिन ऑफ कोवर्चर के बेसिस पे बना है। देखिए, डॉक्ट्रिन ऑफ कोवर्चर हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी मेंशन नहीं है और डॉक्ट्रिन ऑफ कोवर्चर ये होता है कि कोई भी महिला अगर अपने वैवाहिक जीवन में आ जाती है, अगर उसकी शादी हो जाती है, तो उसकी आइडेंटिटी और लीगल राइट्स खत्म हो जाते हैं। ये बहुत ही मतलब वाहियात डॉक्ट्रिन है, सीरियसली। मतलब ये कौन सी बात हुई, मतलब कि वो एक तरीके से स्लेव बन गई उस पुरुष की, हाँ, वो उनका जो पति है वो मास्टर बन गया उनका। इसका तो मतलब यही हुआ कि वो लीगल राइट्स उनके खत्म, उनकी आइडेंटिटी खुद की खत्म। तो ये पूरी तरीके से गलत है। तो Supreme Court ने यही बोला कि बिल्कुल गलत है, ये फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है। इस तरीके से तो जो मैरिज हुई है उसमें तो महिला का कहीं से भी पार्टिसिपेशन है ही नहीं, क्योंकि अगर उसका लीगल राइट खत्म, अगर उसका आइडेंटिटी खत्म, तो उसका कहाँ किस तरीके से पार्टिसिपेशन है वहां पे, कहीं से भी नहीं है। सो Supreme Court ने बोला कि ये आर्टिकल 14 का वायलेशन है, आर्टिकल 21 का वायलेशन है, क्योंकि आर्टिकल 21 के तहत उसकी लिबर्टी हार्म हो रही है, उसकी प्राइवेसी हार्म हो रही है, उसका सेक्सुअल ऑटोनॉमी हार्म हो रहा है, जो कि आर्टिकल 21 में इंक्लूड है। ठीक है, उसका पूरा राइट है ये सब चूज करने का, उसके पास लिबर्टी है। आप लोग OnlyIAS का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, सो that आपको इजीली वहाँ पे पीडीएफ्स मिल जाए, पीपीटी मिल जाए, करंट अफेयर की वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएंगी आपको, जो द हिंदू का एडिटोरियल डिस्कशन होता है उसकी पीपीटी मिल जाएगी, सो that आप इजीली रिवीजन कर सकें। और साथ ही साथ आपको यूपीएससी की कुछ रिक्वायर्ड मटेरियल्स जो होंगी या स्टेट पीसीएस की कुछ रिक्वायर्ड मटेरियल्स होंगे जो वहाँ आपको मिल जाएंगे। और साथ ही साथ आपको यूट्यूब में जो भी वीडियोस आएंगी उसकी वहाँ पे नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। तो आप जरूर से जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें OnlyIAS का। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब Supreme Court ने क्या बोला, उन्होंने बोला कि भैया जो आपका 497 है, सेक्शन 497 है, उसमें आपने ये बोल दिया कि वुमेन्स को कोई सजा नहीं मिलेगी। ठीक है, क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि आर्टिकल 15 क्लॉज 3 में वुमेन के प्रोटेक्शन की बात कही गई है, उसके तहत ये आता है, उसके एम्बिट में आता है ये 497। तो Supreme Court ने बोला कि आप इस तरीके से फंडामेंटल राइट का यूज नहीं कर सकते हैं। मतलब कि आर्टिकल 15(3 को आप ये बोलें कि वुमेन के प्रोटेक्शन के लिए है, तो आप 497 वो एम्बिट में आएगा और इसीलिए हम वुमेन को सजा नहीं दे सकते, तो बिल्कुल गलत है। ठीक है, आप कह रहे हैं वुमेन के प्रोटेक्शन के लिए आप कर रहे हैं, हाँ, कि जो वही काम वुमेन कर रही है वही काम पुरुष कर रहा है, सेम चीज, पुरुष को सजा होगी वुमेन को सजा नहीं होगी, और आप कह रहे हैं वुमेन की प्रोटेक्शन, बट जो 497 आप बोल रहे हैं इसके एम्बिट में आएगा 15 क्लॉज 3 के, वो खुद में ही इतना बड़ा डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, वो खुद में ही वुमेन्स को कहीं भी प्रोटेक्शन नहीं दे रहा है। कैसे नहीं दे रहा है? मैंने आपको बताया ना कि उसमें 497 में जो भी वाइफ होगी, ठीक है, मतलब जो पर्सन ने किसी और वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स किया, तो ये जो पर्सन है जिसने किया है, इसकी वाइफ का बिल्कुल भी राइट नहीं है कंप्लेन करने का, कोर्ट में जाने का एडल्ट्री के लिए। तो आप प्रोटेक्शन कहाँ से दे रहे हैं? आप तो उल्टा वुमेन्स को एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, एक स्लेव बना रहे हैं और पुरुष को मास्टर बना रहे हैं। कहीं ना कहीं आप पैट्रियार्की को प्रमोट कर रहे हैं आप सोसाइटी में। भैया देखिए, आप एक तरफ कह रहे हैं, एक तरफ कह रहे हैं कि वुमेन का प्रोटेक्शन आप कर रहे हैं ये सजा ना देकर आर्टिकल 15 क्लॉज 3 को यूज करके, और वहां पे आपका 497 पूरे तरीके से ही वुमेन का प्रोटेक्शन नहीं कर रहा है, उनका कोई कंसेंट नहीं है। आप कह रहे हो हस्बैंड का अगर कंसेंट है तो दूसरा हस्बैंड उसकी वाइफ के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स में आ सकता है, तो उसकी वाइफ से नहीं पूछा जाएगा, उसके वाइफ का कंसेंट नहीं होना चाहिए, या उसकी वाइफ जो है वो जाके कंप्लेन नहीं कर सकती। तो कहाँ से वुमेन का इसमें प्रोटेक्शन है? कहीं से भी नहीं है। आप पूरी तरीके से पैट्रियार्की को प्रमोट कर रहे हैं, पूरी तरीके से ये गलत है, फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन भी है इसमें। आर्टिकल 21 में ये दिया है ना कि खुद की लिबर्टी होती है इंडिविजुअल की, उसकी खुद की फ्रीडम होती है, खुद का चूज करने का कोई एक राइट है उसका, उसमें सेक्सुअल चॉइसेस जो उसकी है वो एक ह्यूमन लिबर्टी है, तो वो कहाँ है? वो तो आपने सब छीन ली। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था क्या section 497 डॉक्ट्रिन ऑफ कोवर्चर पे स्टैब्लिश है, जो कि बोलता है कि वुमेन की शादी होने के बाद, महिला की शादी होने के बाद उसका लीगल राइट खत्म हो जाता है। तो कहीं से भी ये 497, सेक्शन 497 वुमेन को प्रोटेक्ट नहीं करता है। तो आप आर्टिकल 15(3 को ऐसे मत बोलिए कि वुमेन को प्रोटेक्शन करता है तो इसलिए वो उसके एम्बिट में आता है, बिल्कुल भी गलत है। ठीक है, अब जो ये पूरा जजमेंट था, इस जजमेंट में एक बात और आई कि एडल्ट्री तो खत्म कर दिया हमने, जो सजा इसके लिए थी, मतलब कि सेक्शन 497 के तहत जो सजा दी जा रही थी उसको डीक्रिमिनलाइज किया गया, एडल्ट्री को क्रिमिनलाइज नहीं किया गया। पर एडल्ट्री के बेसिस पे, एडल्ट्री के ग्राउंड्स पे आप डाइवोर्स की मांग कर सकते हैं, आप डाइवोर्स मांग सकते हैं। ठीक है, ये जजमेंट में आया था। और हमने इसमें क्या जाना, किस किस का वायलेशन हुआ, आर्टिकल 14 का वायलेशन हुआ, राइट टू इक्वालिटी का, आर्टिकल 15 का वायलेशन हुआ। कैसे? 5 ग्राउंड्स बताए थे ना आपको मैंने, religion, race, sex, caste, place of birth के बेसिस पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है स्टेट। तो भैया सेक्स के बेसिस पे तो आप डिस्क्रिमिनेट कर रहे हैं, वुमेन्स का राइट कहाँ है? वुमेन्स को तो आप राइट दिए नहीं। भाई मैंने आपको बताया कि वुमेन्स को राइट मिला ही नहीं है, उसके कंसेंट नहीं मांगा गया, ना उससे उसको एक हक दिया गया कंप्लेन करने के लिए। तो आर्टिकल 15 का भी वायलेशन हुआ, आर्टिकल 21 का भी वायलेशन हुआ कि उनको चॉइस का कोई ऑप्शन नहीं, उनकी लिबर्टी नहीं है, कोई राइट ही नहीं है। सो, पूरी तरीके से इसको क्वैश कर दिया गया। और ये जो लैंडमार्क जजमेंट था, एक तरह का, एक तरीके से लिबर्टी और जेंडर पैरिटी की स्थापना किया, जेंडर न्यूट्रलिटी की एक तरीके से स्थापना किया, इक्वालिटी की स्थापना किया, और एक इंडिविजुअल की जो लिबर्टी है उसको लेके उसकी स्थापना किया। तो हम लोग अपने जजमेंट को आगे इसी तरह बढ़ाते रहेंगे, जजमेंट सीरीज को, और नेक्स्ट केस पे बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।